Hello everyone, welcome to Shivi Studyship. This is chapter 15 of R.S. Sharma Ancient Indian History of Old NCERT published by Oxford. तो इस चैप्टर में बेसिकली पढ़ने वाले हैं territorial states and the rise of the Magadh. हम सबको पता है जो मगध है वो एशियन इंडियन हिस्ट्री में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है ये जगह, क्योंकि ज़्यादातर जो चीज़ें होती हैं वो यहीं से स्टार्ट होती हैं। जैसे आज का दिल्ली है समझ लो, वैसे ही उस समय के लिए मगध की इंपॉर्टेंस हुआ करती थी। लास्ट चैप्टर में हमने पढ़ा था जैन और बौद्ध धर्म के बारे में। इसमें हम पढ़ेंगे कि किस तरह से जो टाउन्स हैं उनका स्टैब्लिशमेंट होना शुरू होता है और कौन-कौन सी डायनेस्टी उसके अंदर आके उनका किस तरह का एडमिनिस्ट्रेशन होता है। तो इसलिए चैप्टर को बहुत ही हमारे साथ ध्यान से सुनिएगा। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहली हेडिंग है इस चैप्टर में हमारी condition for the rise of large states. अभी इससे पहले कोई बहुत बड़े स्टेट्स नहीं हुआ करते थे, छोटे-छोटे जो ट्राइब्स हैं वो ज़रूर होती थी, क्लैन होते थे, लेकिन इतने बड़े लेवल पे कोई स्टेट इस्टेब्लिश नहीं हुए थे जैसे कि अब होने लगेंगे। तो ऐसी क्या कंडीशन बनी जिससे कि जो लार्ज स्टेट है वो बहुत ज़्यादा मतलब एक बड़े लेवल पे हमको दिखाई दी है। अब होता क्या है, from the six century B C onward, six century के बाद क्या शुरू होगा, जो आयरन का यूज़ है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, खासकर जो ईस्टर्न यूपी है वहाँ पर और वेस्टर्न बिहार में। और यही ऐसी कंडीशन क्रिएट कर देता है जिससे कि बहुत बड़े-बड़े लार्ज स्टेट्स की फॉर्मेशन होती है। क्योंकि यहाँ पर पहले जंगल वाला एरिया हुआ करता था, कम्प्लीटली फॉरेस्ट एरिया था, और फॉरेस्ट को क्लियर करना कोई प्लग के बने हुए जो टूल्स होते हैं उनसे पॉसिबल नहीं है, लेकिन आयरन के यूज़ से उनको क्लियर करना आसान था। अब जैसे ही आयरन का यूज़ बढ़ता है तो उन फॉरेस्ट को क्लियर करते हैं और बड़े-बड़े जो टाउन्स होते हैं उनका धीरे-धीरे बहुत सी और भी चीज़ें इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, लेकिन जो मेन था वो था यूज़ ऑफ आयरन, जिस वजह से ये जो स्टेट्स हैं इनकी फॉर्मेशन होती है। Armed with iron weapons the warrior class now played an important role. अब जो वॉरियर क्लास थी उनके पास भी वेपन्स थे। अभी तक तो वो सिंपल वेपन्स यूज़ कर रहे थे जो बेसिकली कॉपर के, स्टोन के बने होते थे, लेकिन अब उनके पास जो वेपन्स होंगे वो होंगे आयरन के, और आयरन के वेपन्स आपको पता ही है कि वो कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे आगे। न्यू एग्रीकल्चर टूल्स आते हैं, इम्प्लीमेंट्स आते हैं, जिन्होंने पीजन की बहुत ज़्यादा हेल्प करी, बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस को आ, मतलब उन तक लाने के लिए। जो फूड ग्रेन था अभी जो एक बहुत ही छोटे लेवल पर हो रहा था, अब उस आयरन के बने हुए टूल्स की वजह से वो एक बड़े लेवल पर होने लगा। बड़े लेवल पर फूड ग्रेन होने लगे, उनका ज़्यादा कंजप्शन भी होने लगा, क्योंकि वो अब उससे ट्रेड करने लगे, क्योंकि इतना सारा वो खुद तो अपने पास रखेंगे नहीं। जो एक्स्ट्रा प्रोड्यूस होता था उसको वो किसको दे दिया करते थे, जो प्रिंसेस वगैरह होते हैं उनको दे दिया करते थे, और प्रिंस उनसे क्या करते थे, अपनी जो मिलिट्री होती है उसकी नीड्स को उससे पूरा करते थे। जो सरप्लस होता है वो टाउन के लिए इतना हो जाता था कि किसी भी टाउन को बसाने के लिए या उसके खर्चे को देखने के लिए वो सफिशेंट इतना सरप्लस जो पीजेंट्स थे वो अब उगाने लगे थे फिफ्थ सेंचुरी के बाद से।
These material advantage naturally enable the people to remain on their land. अब आप खुद सोचिए, जो इंसान इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहा है अपनी खेती बाड़ी पर, वो उसे छोड़ के क्यों जाएगा? इससे पहले तो ये लोग ऐसे थे, कुछ टाइम के लिए एक जगह रुके, फिर थोड़ी बहुत फार्मिंग करी, एग्रीकल्चर करा, वो सब करा और फिर कहीं और चल दिए। क्योंकि पहले ये सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व थे कि सिर्फ अपने लिए करते थे और बस अपना ही इनका गुजारा हो पाता था। लेकिन अब ये एक बड़े लेवल पे करने लगे थे, तो कोई अपनी उस जगह को छोड़कर फिर क्यों जाएगा? तो इसीलिए अब इन लोगों ने क्या करना शुरू कर दिया, अपनी लैंड रखनी शुरू कर दी, वहीं पर इन्होंने बसना शुरू कर दिया। और जब लोग वहाँ पर बसेंगे तो फिर वहाँ पर ऑब्वियस सी बात है, वहाँ पर फिर वो जो भी ग्रेन्स उगा रहे हैं उसका ट्रेड भी करेंगे और धीरे धीरे अपने आप ही सारी कंडीशन ऐसी बनी जाएंगी कि वहाँ पर कोई भी टाउन आराम से स्टैब्लिश हो सकता है। Also to expand at the cost of neighbouring areas. इन्होंने अब तक, अब जब एग्रीकल्चर ज़्यादा होने लगा, फूड ग्रेन ज़्यादा होने लगा, ट्रेड होने लगा, तो फ़ायदा तो इन्हीं को पहुंच रहा था। तो इनके मन में कहीं ना कहीं ये बातें आने लगी कि हमें अपना जो लैंड एरिया है उसको बढ़ाना चाहिए। इन्होंने अपने जो आसपास का एरिया था उसको इन्होंने कैप्चर करना शुरू कर दिया, उसको अपना कहना शुरू कर दिया। क्योंकि इससे पहले तो ये फार्मिंग इतनी करते थे जो इनका खुद का गुजारा हो जाए, तो उसके लिए ना कोई बहुत ज़्यादा लैंड की ज़रूरत भी नहीं पड़ी थी। The rise of the large state with the town as their base of operation strengthen the territorial idea. अब यही चीज़ें होती हैं जब एक लार्ज स्टेट बनता है टाउन्स के साथ, तो उसकी स्ट्रेंथ के लिए है ना, उसका अगर वो कोई भी स्टेट है, सबसे ज़रूरी है कि वो बहुत ज़्यादा ताकतवर होना चाहिए, तभी जो उसका स्टेट है वो क्या हो पाएगा, वहाँ पर बस पाएगा आराम से। People owed strong allegiance to the janpad और the territory to which they belong rather than to their jan और ट्राइब। ठीक है, तो जो लोग वगैरह हैं उनको बोला गया है जो टेरिटरी है उसको उस समय जनपद बोलते थे, और जो उसमें रहने वाले जो लोग थे उस टेरिटरी के अंदर उनको जन या फिर ट्राइब बोलते थे। अब बात करते हैं महाजनपद क्या थे। We may recall that a few janpad arose toward the end of the Vedic period. कुछ जनपद ऐसे होते हैं, ये जनपद कुछ और नहीं बल्कि यहाँ पर ये स्टेट्स को ही कहा गया है। कुछ जनपद ऐसे होते हैं जो वैदिक पीरियड का जब एंड हो रहा होता है तब उनका राइज शुरू हो जाता है। With progress in agriculture and settlement by 500 BC they become a common feature. क्योंकि इस समय जो एग्रीकल्चर था उसमें भी काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस हो रही थी और जो सेटलमेंट था उसमें भी काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस हो रही थी। Around 450 BC over forty janapadas covering even Afghanistan and south eastern Central Asia. तो आप देख रहे हो ये जो दोनों एरिया है, अफगानिस्तान और जो साउथ ईस्टर्न सेंट्रल एशिया है, इसमें पनीनी ने बताया है, ये एक स्कॉलर थे, इन्होंने बताया है कि यहाँ इसके आसपास कम से कम चालीस जनपद हुआ करते थे उस समय भी। जो मेजर पार्ट है साउदर्न इंडिया का वो अभी इससे बाहर है। The Pali text show the janpad grew into the mahajanapada. अब पहले ये जनपद थे, एक सिंपल एक जैसे नॉर्मल स्टेट होता है वैसे, धीरे धीरे ये इतने पावरफुल हो गए कि ये महाजनपद की कैटेगरी में आ गए। ठीक है, जैसे होता है ना हमारे यहाँ पर ये स्मॉल सिटी फिर ये बिग सिटी, वैसे ही अब यही जनपद क्या हो गए, धीरे धीरे महाजनपद की कैटेगरी में आ गए, that is large state और the country. जैसे कि हम बोल सकते हैं कि अब ये एक बड़े स्टेट या फिर एक देश की तरह उनका काम शुरू हो गया था।
These text mention sixteen of them. इनमें जो सबसे इंपॉर्टेंट थे वो सोलह महाजनपद थे। Nine of them also occur in Panini not as Mahajanapada but as Janapad. लेकिन इनमें से नौ के बारे में जो जनी पनीनी है उन्होंने कैसा बताया, उनको जनपद ही बताया, महाजनपद नहीं बताया, लेकिन वैसे सोलह कंसिडर किए जाते हैं। In the age of Buddha we find sixteen large state. जब बुद्ध का टाइम था तो हम देखते हैं उस समय कम से कम सोलह लार्ज स्टेट थे जिनको महाजनपद की कैटेगरी में रखा गया था। कब? जब लॉर्ड बुद्ध भी थे। Most of these state arose in the upper and the mid Gangetic plain. इनमें से जो ज़्यादातर थे वो अपर या मिड जो गैंगेटिक प्लेन था या उसके दोआब वाला जो एरिया था जहाँ पर गंगा, यमुना और उनकी ट्रिब्यूटरीज मिलती थी, वहाँ पर इनमें से ज़्यादातर महाजनपद वहीं इस्टेब्लिश थे, ठीक है। या फिर विंध्यास के नॉर्थ में, या फिर जो नॉर्थ वेस्ट, जो नॉर्थ वेस्ट जो फ्रंटियर है आ, से लेके बिहार तक। मान के चलिए ये हमारा कुछ इस तरह से इंडिया है, इसको समझने की कोशिश करना इस तरह से। तो यहाँ पर ये विंध्यास है, ठीक है, यहाँ पर नर्मदा नदी बहती है और ये इधर विंध्यास है। तो कहीं ना कहीं ये नॉर्थ को साउथ से अलग करती है। तो ये कहा गया है कि जो सोलह जो महाजनपद थे वो कम से कम इन विंध्यास की रेंज तक, यहाँ तक, इससे ऊपर ऊपर एरिया से पूरे के पूरे वो फैल चुके थे जो महाजनपद थे। और बिहार से लेके पूरा जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर था, ये वाला पार्ट था जो पाकिस्तान वाला पार्ट था, यहाँ तक पूरे एरिया में इसमें वो सोलह महाजनपद थे। ओके, कौन कौन से थे इसमें? मगध, कौशल, वत्स, अवंती। ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल थे, इसलिए इनके नाम अलग से मेंशन किए गए हैं। Beginning from the east, we hear of the kingdom of Ang, which is covered the modern district of Munger and the Bhagalpur. एक और इंपॉर्टेंट किंगडम था जो ईस्ट की साइड जाकर था, जिसका नाम था अंग, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट था। अगर आप प्रेजेंट मॉडर्न डिस्ट्रिक्ट की बात करो तो जो भागलपुर और जो मोंगियार है वहाँ पर कभी जो अंग है वो हुआ होता था। इस अंग की कैपिटल क्या थी उस समय? चंपा। ये कैपिटल्स भी आपको याद रखनी है, ये भी इंपॉर्टेंट होती है। तो इस अंग की कैपिटल थी Champa. Okay, which shows sign of habitation in the fifth century BC. और यहाँ पर आपको बहुत सारे कुछ ऐसी चीज़ें मिल जाएंगी, इससे आपको पता चल जाएगा कि फिफ्थ सेंचुरी में भी यहाँ पर जो हैबिटेशन थी वो स्टार्ट हो चुकी थी। यहाँ पर आपको कुछ मड के फोर्ट दिखाई देंगे उस समय के। Eventually the kingdom of Anga was swallowed by its powerful neighbour Magadh. लेकिन कुछ टाइम बाद जो मगध था, क्योंकि मैंने आपको बताया मगध एक महाजनपद की कैटेगरी में था, काफ़ी पावरफुल स्टेट था ये, तो क्या करता है जो ये मगध होता है ये अंग को कुछ टाइम बाद अपने में ही मिला लेता है, ठीक है। तो जो ये अंग है ये मगध में ही मिल जाता है। Magadh embraced the former district of Patna, Gaya and the parts of Shahabad and grew to the leading state of the time. तो मगध के आसपास ही जितने भी एरिया होते हैं, पटना डिस्ट्रिक्ट, गया, ठीक है, शाहबाद, सबको अपने में मिला के और बहुत ही लीडिंग स्टेट बन जाता है उस समय का। इसकी जो अर्लियर कैपिटल थी मगध की वो क्या थी? राजगीर, जिसकी पहली सबसे शुरुआती कैपिटल वो राजगीर थी। बाद में इसकी कैपिटल हो जाती है पाटलिपुत्र। तो आपको याद रखना है मगध की पहली कैपिटल राजगीर थी और बाद वाली जो कैपिटल बनाई वो बनाई Pataliputra. Okay, both were fortified and show sign of habitation around the fifth century BC. और यहाँ से with the help of the archaeological evidence हमें पता चलता है कि फिफ्थ सेंचुरी के आसपास यहाँ पर अच्छा खासा हैबिटेशन था, लोग यहाँ पर रहते थे, एक अच्छा टाउन यहाँ पर स्टैब्लिश हो चुका था।
अगर गंगा के नॉर्थ की बात करेंगे हम, Tirhut division, the state of the Vajjis including eight clans. तो यहाँ पर आपको वज्जी मिलेगा। इस वज्जी के अंदर आठ क्लैन थे, जो आठ छोटे छोटे क्लैन होते हैं उनसे जुड़ के ये पूरा स्टेट बना था, जिसका नाम वज्जी था, जो गंगा के नॉर्थ में था। The most powerful dynasty was that of the Licchavi with their capital as the Vaishali. एक और की बात करिए, ये वैशाली थी। वैशाली की कैपिटल क्या थी? और सॉरी, लिच्छवी की कैपिटल क्या थी? वैशाली, ठीक है। और ये बता रखा है कि with the village of the Basar in the Vaishali district, ये इसकी लोकेशन बता रखी है। Puran push the antiquity of the Vaishali is too much early period, but archaeological Bash was not settle until the six century. जब अगर आप पुराण पढ़ेंगे तो उसमें बताया हुआ है कि जो वैशाली है वो उसके मतलब जो टाइम हमारे पास लिखा हुआ है यहाँ पर उससे बहुत पहले बताती है कि ये इससे बहुत पहले आ चुकी थी। लेकिन अगर हम आर्कियोलॉजी, जो आर्कियोलॉजिकल जो हमारे पास एविडेंस है अगर हम उनको देखते हैं तो उनसे हमें पता चलता है कि सिक्स सेंचुरी तक भी यहाँ पर कोई सेटलमेंट नहीं थी। और जब सेटलमेंट ही नहीं थी तो वैशाली वहाँ पर कैसे पहुँच गया। Further west we find the kingdom of Kashi. अब बात करते हैं काशी किंगडम की, जिसकी कैपिटल थी वाराणसी। ओके, काशी की capital Varanasi. Excavation at Rajghat show that the earliest habitation started around 500 BC. जब हम यहाँ पर खुदाई वगैरह करके पता चलता है हमें, तो उससे पता चलता है कि यहाँ पर जो अर्लीस्ट हैबिटेशन थी वो 500 बीसी के अराउंड शुरू हुई थी। The city was enclosed by the mud embankments at about the same time, ठीक है। And initially Kashi appear to have been the most powerful state, but eventually it is come to the power of Kosala. तो शुरुआत में जो काशी था वो भी बहुत एक मोस्ट पावरफुल स्टेट था, लेकिन बाद में इस पर भी किसका कंट्रोल हो गया, इस पर कौशल, जो कौशल डायनेस्टी है उसका कंट्रोल हो गया, ठीक है। पीछे हमने क्या पढ़ा था, अंग डायनेस्टी, जिस पर कंट्रोल कर लिया था किसने, मगध ने, और यहाँ पर जो काशी डायनेस्टी थी उस पर किसने कंट्रोल कर लिया, कौशल ने। उसके बाद है ये कौशल डायनेस्टी कहाँ थी, ये थी ईस्टर्न यूपी वाला जो पार्ट है, और इसकी कैपिटल थी श्रावस्ती। कौशल की कैपिटल श्रावस्ती थी, ठीक है। अगर अब की बात करें तो ये कहाँ पर हो गया, जो गोंड और बहराइच डिस्ट्रिक्ट है यूपी का, वहाँ पर उस समय ये कौशल हुआ करता था। डिगिंग करते हैं जब तो हमें पता चलता है यहाँ पर कि यहाँ पर जो सेटलमेंट थी वो सिक्स सेंचुरी के आसपास स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। We see the beginning of a mud fort, और यहीं पर हमें क्या देखा गया कि यहाँ पर जो मड फोर्ट वगैरह है उनकी भी बिगनिंग शुरू हो गई थी। जो कौशल है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट सिटी हो जाती है, क्योंकि कौशल को हम क्या बोलते हैं, अयोध्या बोलते हैं, और हम सबको पता है अयोध्या से ही जो रामायण की पूरी स्टोरी है वो जुड़ी हुई है। Excavation show how show that it was not settled on any scale before the fifth century. जब हम और जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस से पता लगता है कि फिफ्थ सेंचुरी से पहले यहाँ पर किसी तरह की कोई सेटलमेंट नहीं थी। Koshal also including the tribal republican territory of the Shakas of Kapilvastu, ठीक है। इस कौशल के अंदर ही जो दूसरी जो ट्राइबल रिपब्लिकन टेरिटरी थी शाका की कपिलवस्तु में, वो भी इसी के अंडर थी। हमें पता है ना जो शाक्यास थे कौन थे वो, जिससे जो लॉर्ड बुद्ध थे वो जुड़े हुए थे, वो उन्हीं, वो उसी क्लैन से बिलोंग करते थे लॉर्ड बुद्ध।
The capital of Kapilvastu is identify the Piprahwa in the Basti district. तो ये बता रखा है कि जो कैपिटल है कपिलवस्तु की वो यहाँ पर बताई हुई है जो बस्ती डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। Habitation of Piprahwa did not occur early than the 500 BC। तो यहाँ पर भी जो हैबिटेशन है उसका टाइम बता रखा है कि 500 बीसी से पहले यहाँ पर भी किसी तरह की कोई सेटलमेंट नहीं थी। Lumbini which is situated at a distance of 15 kilometre from the Piprahwa in a Nepal served as the another capital of the Shakyas. Shakyas की एक और कैपिटल बताई हुई है, इसके अलावा भी एक और कैपिटल वो लुम्बिनी, जहाँ पर जो गौतम बुद्ध है उनका जन्म हुआ था लुम्बिनी नेपाल में। तो ये शाक्यास की एक और कैपिटल है। अशोका के इंस्क्रिप्शन में पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये बर्थ प्लेस था किसका, गौतम बुद्ध का, लुम्बिनी। ओके, तो ये पूरा क्लियर हो गया होगा आपको। In the neighbourhood of Kosal lay the republican clan of the Mallas. अब आप कौशल के पड़ोसी जगह पे देखोगे तो वहाँ आपको एक और रिपब्लिक क्लैन मिलेगा मल्लास का, ठीक है। Which territory touch the northern border of the Vajji state, जिसकी जो नॉर्दर्न जो टेरिटरी थी, इसका जो नॉर्दर्न साइड था मल्लास का, वो किससे टच होता था, वज्जी स्टेट से टच होता था। मैंने आपको बताया था वज्जी के अंदर क्या थे, आठ क्लैन थे, आठ जो छोटी छोटी जो ट्राइब्स थी उनसे जुड़ के पूरा वज्जी स्टेट बना था। One of the capital of Mallas, तो मल्लास की कैपिटल क्या थी, एक तो कुशीनार थी, ठीक है, जहाँ पर गौतम बुद्ध की डेथ हो गई थी, कुशीनगर में ही हुई थी ना गौतम बुद्ध की डेथ, तो यहाँ पर गौतम बुद्ध की ये डेथ प्लेस था। Kushinar, Kushinara is the conterminous with the Kasia in the Deoria district, तो ये इसकी आपकी लोकेशन बता रखी है। For the west was the kingdom of the Vats. अब जब आप वेस्ट की तरफ बढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको किंगडम मिलेगा वत्स, ठीक है, along the bank of the Yamuna. और यहाँ पर इस वत्स के किनारे जो वत्स किंगडम है उसके किनारे कौन सी यहाँ पर रिवर थी, यमुना रिवर। इसकी कैपिटल थी वत्स की कौशाम्बी, जो कि नियर इलाहाबाद। तो आप समझ रहे होगे ना इलाहाबाद को लोकेशन हम सबको पता है कि वहीं पर ये वत्स था, तो वेस्ट की तरफ जा रहा है थोड़ा थोड़ा, ठीक है। अब ईस्टर्न साइड बिहार वगैरह क्रॉस करते करते यूपी पे एंट्री हो गई है। तो वत्स वर आ कुरु क्लैन, तो जो ये वत्स था इसको कुरु क्लैन भी बोलते थे, जो कहाँ से शिफ्ट हुआ था, हस्तिनापुर से शिफ्ट हुआ था। कहाँ पर सेटल हो गया था, कौशाम्बी में सेटल हो गया था। Kaushambi was chosen because of its location near the confluence of Ganga and Yamuna. जो कौशाम्बी था इसकी जो लोकेशन थी वो कहाँ था, जब गंगा और यमुना आपस में मिलते थे वहाँ पर कौशाम्बी था। In the fifth century B C it has a mud fortification. Fifth century B C के आसपास हमें यहाँ से बहुत सारे मड फोर्टिफिकेशन मतलब मड फोर्ट वगैरह मिलते हैं। We also hear of the older state of Kurus and Panchal which were situated in the western UP. जो पुराने जो स्टेट थे कुरु और जो पांचाल वो कहाँ पर स्टैब्लिश थे, वेस्टर्न यूपी में। ओके, जो मैंने आपको बताया जो कौशाम्बी जो स्टेट था ये कहाँ से आया था, ये कुरु क्लैन ही था। तो कुरु क्लैन मतलब पहले कहाँ था, वेस्टर्न यूपी में, फिर बाद में ये अपनी जगह हस्तिनापुर से सेटल कर लेता है कौशाम्बी में। ओके, जो ये वत्स था, सॉरी जो वत्स था वो पहले कुरु ही था, लेकिन बाद में ये हस्तिनापुर से कहाँ जाता है, कौशाम्बी में आ जाता है, तो उसका नाम भी बदल जाता है, वत्स कर लेते हैं। एंड the Panchal which, ये दोनों का बता दिया मैंने आपको वेस्टर्न यूपी में, but they no longer enjoy the political significance they had attain in the later Vedic period. अब ये यहाँ पर सेटल तो हो जाते हैं वेस्टर्न यूपी में, लेकिन इनका जो पुराने वाला जो पावर जो इनको मिली थी पहले, जो पावर इनको लेटर वैदिक पीरियड में मिली थी, वो अब इनके पास वो पावर नहीं रहती।
इन द सेंट्रल मालवा, अब बात करते हैं सेंट्रल मालवा की, जिसमें कुछ पार्ट जो मध्य प्रदेश का है वो आता है। Lay the state of Avanti, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट स्टेट होता है अवंती, ठीक है, जो मध्य प्रदेश में होता है। It was divided into two parts, दो पार्ट में डिवाइड है ये, एक नॉर्दर्न पार्ट में जिसकी कैपिटल होती है उज्जैन, एक होता है साउदर्न पार्ट में जिसकी कैपिटल होती है माहिष्मती, ठीक है। बात कर रहे हैं हम अवंती की, अवंती कहाँ है आपका? मध्य प्रदेश में, जिसे उस समय सेंट्रल मालवा भी बोलते थे। ये दो पार्ट में डिवाइड है, एक नॉर्दर्न पार्ट में और एक साउदर्न पार्ट में। नॉर्दर्न पार्ट की कैपिटल है उज्जैन और साउदर्न पार्ट की कैपिटल है माहिष्मती, ठीक है। Both this town become fairly important from the fifth century B C onward, और फिफ्थ सेंचुरी बीसी के बाद ये दोनों ही स्टेट बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, दोनों ही जगह बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। इवेंचुअली उज्जैन सप्रेस्ड माहिष्मती, लेकिन बाद में क्या होता है, जो उज्जैन है वो किसको सप्रेस कर देता है? माहिष्मती को, और अब पूरा का पूरा क्या मिल गया, वो उज्जैन में ही बन गया। It developed a large scale working in iron, यहाँ पर एक बहुत ही बड़े लार्ज स्केल पे आयरन का काम किया जाता है, ठीक है, और बड़े बड़े जो स्ट्रॉन्ग फोर्टिफिकेशन वगैरह है उनका निर्माण किया जाता है। पॉलिटिकल हिस्ट्री देखिए अगर हम इंडिया की जो सिक्स सेंचुरी बीसी से स्टार्ट होती है तो वो ज़्यादातर सिक्स सेंचुरी बीसी के बाद से ही स्टार्ट होती है, क्योंकि बहुत सारे स्ट्रगल वगैरह होते हैं। और वो क्यों होते हैं? सब स्टेट्स में अपनी सुप्रीमेसी के लिए कि मेरा स्टेट ज़्यादा पावरफुल है, हम ज़्यादा पावरफुल है। Eventually the kingdom of Magadha emerged as the most powerful, और इसमें होता क्या है, सबसे जो इंपॉर्टेंट जो पावरफुल निकल कर आता है वो कोई और नहीं बल्कि वो मगध ही होता है, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और पावरफुल निकल कर आता है जब सबके बीच में लड़ाई होती है। तो नॉर्थ वेस्ट में जो अभी हमारा पाकिस्तान वाला जो एरिया है वहाँ पर कौन कौन से किंगडम आते हैं, एक तो गांधार होता है और कंबोज होता है। ये भी मोर मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट महाजनपद में से ही एक होते हैं। कंबोज is called a जनपद, लेकिन जो कंबोज है उसको किसी कैटेगरी में डाला है जनपद, और जो गांधार है उसको महाजनपद, ठीक है। अब यहाँ पर कहीं तो आपको जो कंबोज है उसको भी महाजनपद के लिए मिले, मिलेगा कहते हुए कि वो भी महाजनपद था, लेकिन अगर आप पनीनी की जो बुक है, जो स्कॉलर मैंने आपको बताया, इन्होंने पहली बार जो एक ग्रामर बुक लिखी थी वो भी संस्कृत के अंदर, तो यहाँ पर ये कंबोज जो को क्या बताते हैं, जनपद बताते हैं। And a Mahajanapada in the Pali text, लेकिन अगर आप दूसरे पाली टेक्स्ट देखोगे बौद्ध धर्म वगैरह के, तो वहाँ पर आपको जो कंबोज है उसको भी एक महाजनपद ही बताते हैं। ये कहाँ पर लोकेटेड थे? Central Asia in the Pamir area, which largely covered modern Tajikistan. तो पाकिस्तान वाले से एरिया से लेके पूरा जो अफगानिस्तान वाला एरिया होता है बेसिकली वहाँ से लेके पीछे जितना भी एरिया होता है तजाकिस्तान का, वहाँ पर ये पूरा का पूरा यही जनपद वगैरह स्टैब्लिश थे। इन तजाकिस्तान हमें बहुत सारे कुछ रिमेन्स मिलते हैं हॉर्स के, चैरियट्स के, कुछ व्हील्स के भी मिलते हैं, क्रीमेशन के जो स्वास्तिक साइन होता है उसके, ठीक है, which were associated with the Indo Aryan speaker. और ये सारी चीज़ें किससे जुड़ी हुई थी? जब हमने आर्यन कल्चर पढ़ा था इन सब के बारे में तो हमने तभी पढ़ा था कि, और ये सारी चीज़ें हमें यहाँ तजाकिस्तान में मिली हैं, जो कि किससे एसोसिएट है? इंडो आर्यन स्पीकर से। और इंडो आर्यन स्पीकर का भी कौन सा टाइम? 1500 से 1000 बीसी का। तो ये बात तो क्लियर हो गई, इसका मतलब कि जो इंडो आर्यंस थे वो भी यहीं मतलब रह के जा चुके थे, उसके बाद वो भारत में आए थे, जैसे कि हमने आर्यन कल्चर में पढ़ा भी था। Around 500 BC both Sanskrit and Pali were spoken in the Kamboj. तो 500 बीसी के दौरान यहाँ पर, अ, जो कंबोज में संस्कृत भी बोली जाती थी और पाली भी बोली जाती थी, which was connected with the Pataliputra by the Uttarpath, ठीक है। और यहाँ पर फिर बाद में ये, अ, पूरा का पूरा कनेक्ट होता है, एक रूट बनता है जो पाटलिपुत्र तक जाता है और उसी को क्या बोलते हैं? उत्तर पाथ बोलते हैं, ओके।
अब बात करते हैं the rise and the growth of Magadhian empire. Okay, Magadh came into prominence under the leadership of Bimbisara. अब मगध इतना पावरफुल कब हुआ था? मगध इतना पावरफुल जब हुआ जब उसको लीडरशिप मिली बिम्बिसार की। जो मगध जो एरिया है उस समय वो बहुत ही पावरफुल हो गया था, वो एक बहुत ही पावरफुल स्टेट बन के निकला जब यहाँ पर रूल आ गया बिम्बिसार का। और बिम्बिसार की जो डायनेस्टी थी वो थी हमारी हर्यंक डायनेस्टी, ठीक है। तो सबसे पहली जो डायनेस्टी है मगध में आई बहुत ही इंपॉर्टेंट, वो थी हर्यंक डायनेस्टी। और इस हर्यंक डायनेस्टी के रूलर कौन थे? बिम्बिसार। और ये कंटेम्प्रेरी थे किसके? बुद्ध के, ठीक है। जो गौतम बुद्ध थे, मतलब इनके कंटेम्प्रेरी थे उस समय, मतलब गौतम बुद्ध भी हुआ करते थे जो अपने बौद्ध धर्म को काफ़ी आगे बढ़ा रहे थे। He began the policy of conquest, तो वही है कॉन्क्वेस्ट की जो पॉलिसी है, एग्रेशन की जो पॉलिसी है, लड़ाई झगड़ा करके, ठीक है, इन्होंने बहुत सारे जो एरिया थे उनको जीता। और which ended with the Kalinga war of Ashoka. और हर्यंक डायनेस्टी के से ही मतलब, और ये कहाँ पर जाकर एंड होता है? जब कलिंग वॉर होती है, ठीक है, जब कलिंग वॉर ऑफ अशोका, तब जाके इसका एंड होता है। शुरू किसने किया था? बिम्बिसार ने शुरू किया था। और यही जो लड़ाई झगड़े वाली जो पॉलिसी होती है कि जाओ अटैक करो लड़ो, ये वाली, ये एंड होती है अशोक से। हालांकि जो अशोक थे वो हर्यंक डायनेस्टी के नहीं थे, इस बीच काफ़ी सारे डायनेस्टी आती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो शुरुआत की थी वो बिम्बिसार ने करी थी इस पॉलिसी की, कॉन्क्वेस्ट एंड एग्रेशन, और ख़त्म करते हैं इसको अशोक। अशोक के बाद फिर इस तरह की जो चीज़ें हैं वो कम हो जाती है काफ़ी, क्योंकि अशोक अपना लेते हैं बौद्ध धर्म को और वो लग जाते हैं फिर बौद्ध धर्म के प्रचार में लोगों को ये समझाने के लिए कि लड़ाई झगड़े में कुछ नहीं रखा। बिम्बिसार एक्वायर्ड अंग, सबसे पहले तो ये जो अंग स्टेट है उसको ऑक्यूपाई कर लेते हैं, जैसे कि हमने लास्ट अभी पढ़ा भी उसमें हमारा लास्ट पैराग्राफ था कि जो अंग होता है बड़ा पावरफुल स्टेट होता है वो भी, लेकिन उसको फिर मगध अपने कंट्रोल में कर लेता है। और मगध को कौन कंट्रोल करता? बिम्बिसार कंट्रोल कर रहे थे। Placed it under the viceroyalty of his son, और किसको दे देते हैं ये अंग को जीत के? अपने बेटे को वहाँ का वाइस रॉय बना देते हैं। और उनका बेटा कौन होता है? अजातशत्रु, ठीक है, इनका बेटा होता है बिम्बिसार का अजातशत्रु। और अंग की कैपिटल क्या थी? चंपा, ठीक है। तो यह चंपा में अपने बेटे को भेज देते हैं जब ये अंग को अपने मगध के अंदर ही मिला लेते हैं। ये अपनी पोजीशन को और ज़्यादा ताकतवर बनाने के लिए और ज़्यादा स्ट्रेंथन करने के लिए ये कुछ मैरिज अलायंस भी करते हैं, अपने बराबर के जो दूसरे स्टेट्स होते हैं वहाँ से शादी वगैरह करके वैसे भी ये अपनी जो पावर है उसको स्ट्रेंथ करते हैं। इनकी तीन वाइफ होती हैं। जो बिम्बिसार की फर्स्ट वाइफ होती है वो होती है किसकी डॉटर? किंग ऑफ कौशल। हम सबको पता है कौशल डायनेस्टी भी बहुत इंपॉर्टेंट थी, ठीक है। तो कौशल डायनेस्टी के जो किंग थे उनकी बेटी होती है जिससे बिम्बिसार, जो बिम्बिसार की फर्स्ट वाइफ होती है। And the sister of Prasenajit, the son and the successor of the Kosal king, ठीक है। और दूसरे, और ये किसकी सिस्टर होती है? ये प्रसेनजीत की बहन होती है, मतलब कौशल की जो के जो राजा होते हैं उनकी बेटी होती है, और जो प्रसेनजीत होते हैं उनकी बहन होती है इनकी पहली वाइफ। तो वही है, मतलब प्रसेनजीत भी किसके बेटे हुए? कौशल के ही, ठीक है। अब होता क्या है, the Kosal bride brought Bimbisara as a dowry a Kashi, ठीक है। अब ये कौशल देवी से, मतलब जो कौशल देवी होती है उनसे, जो उनकी फर्स्ट वाइफ होती है उससे क्यों शादी करते हैं? कुछ तो लालच होगा, इतनी बड़ी डायनेस्टी की राजकुमारी से शादी करी है तो कुछ तो लालच होगा तभी शादी करी है, क्योंकि यहाँ बिम्बिसार को दहेज में क्या मिलता है? पूरा काशी मिल जाता है।
ठीक है। और यहाँ पर अच्छे से ही अपना विलेज वगैरह जो भी थे वहाँ पर सब कुछ मिलता है। और रिवेन्यू के नाम पे इनको क्या मिलता है, रिवेन्यू इनको कितना मिलता है, ये पूरा वन लाख का, which suggest that the revenue were collected in terms of coin. और उस समय ये कॉइन्स की टर्म्स में ये पूरा रिवेन्यू इनको मिलता था, जो पूरा का पूरा जो काशी का कि जित काशी में जितना भी खेती बाड़ी होगी वो सब किसके पास जाएगा, बिम्बिसार के पास जाएगा। इसी वजह से जो बिम्बिसार होते हैं वो प्रश्नजीत की बहन से या फिर कौशल जो कौशल किंग होते हैं उनकी बेटी से शादी कर लेता है। The marriage brought off the hostility of the Kosal and the gave Bimbisara free hand in dealing with the other state. तो यहाँ पर तो एक बहुत बड़ा फायदा हो गया। अब यहाँ से जो कौशल से अच्छा खासा टैक्स मिल रहा है उसको, है ना, और वो जो बिम्बिसार को मिल रहा है, तो बिल्कुल यहाँ से वो फ्री हैंड डीलिंग कर रहा है दूसरे स्टेट्स के साथ भी। इसकी अब दूसरी वाइफ की बात करते हैं। दूसरी वाइफ कौन थी इसकी, चेलना, ठीक है ना। ये कहाँ थी, ये लिच्छवी क्लैन की प्रिंसेस थी, ठीक है। हमने पढ़ा था कि लिच्छवी भी बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट था और इसकी कैपिटल क्या थी, वैशाली, ठीक है। अब यहाँ पर ये लिच्छवी की जो प्रिंसेस होती हैं, चेलना उनसे शादी करता है। Who gave birth to Ajatashatru, और ये जो अजातशत्रु है ये इन्हीं का बेटा होता है, चेलना का, जो लिच्छवी प्रिंसेस से शादी करता है उनका, और बिम्बिसार का, ठीक है, अजातशत्रु। थर्ड वाइफ होती है daughter of the chief of Madra clan of Punjab. तो ये जो मद्र क्लैन होता है पंजाब का, तीसरी शादी ये उनसे, उनकी बेटी से करता है, ठीक है। तीन शादियां पढ़ ली हमने, पहले कौशल देवी से, दूसरी जो चेलना है लिच्छवी क्लैन की जो प्रिंसेस है उन्हीं से इनको अजातशत्रु इनका जो बेटा है वो हुआ, और अब करेंगे जो मद्र क्लैन है पंजाब का वहाँ से। Marriage relation with the different princely family lent enormous diplomatic prestige. अब ये अलग अलग क्लैन में इसलिए शादी कर रहे हैं जैसे कि अलग अलग क्लैन से इनको एक फैमिली रिलेशन बना के इनको बहुत सारे जो डिप्लोमेटिक जो प्रेस्टीज हैं, जो प्रिविलेज इनको मिल रहे हैं वो सारे मिल जाएँ, ठीक है। और इस तरह से जो मगध है उसको प्रिविलेज भी मिल रहे हैं और साथ में उसका एक्सपेंशन भी हो रहा है, वेस्टवर्ड भी और नॉर्थवर्ड भी। जो मगध है वो most serial most serious rival उसके किसके साथ चलता रहता था, उसका अवंती के साथ, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि अवंती दो पार्ट में डिवाइडेड था। यहाँ पर जो अवंती थी उसकी कैपिटल क्या थी, उज्जैन की। तो यहाँ पर मगध के जो लोग और अवंती इनकी आपस में बनती नहीं थी। Its king Chanda Pradyot Mahasen fought Bimbisara. अब अवंती के जो किंग होते हैं चंद्र प्रद्योत और जो बिम्बिसार होते हैं दोनों के बीच में हो जाता है झगड़ा। But eventually two thought it wise to make up, लेकिन फिर बाद में चीज़ें थोड़ी सुधार, दोनों सुधार लेते हैं। When Pradyot was uh, afflicted by the jaundice at the Avanti king's conquest, Bimbisar sent the royal physician Jivak to the Ujjain. अब होता क्या है, जो यहाँ के जो अवंती के जो किंग होते हैं प्रद्योत, वो बीमार हो जाते हैं, उनको हो जाता है जॉन्डिस, ठीक है। और फिर अवंती किंग होते हैं वो बिम्बिसार से रिक्वेस्ट करते हैं कि आप अपने जो रॉयल फिजिशियन है जीवक, ठीक है ना, जीवक एक वैद्य थे जो बिम्बिसार के कोर्ट में काम करते थे। तो जो अवंती किंग होते हैं वो बिम्बिसार से रिक्वेस्ट करते हैं कि आप उनको भेज दो उज्जैन। और जो बिम्बिसार होते हैं वो उनके इस मैसेज को मान भी जाते हैं और जीवक को कहाँ भेज देते हैं, अवंती के कोर्ट में भेज देते हैं कि जाओ वहाँ के जो अवंती के जो राजा हैं, है ना, प्रद्योत, उनकी बीमारी, उन्हें बीमारी हो गई है और जाके उनका इलाज करो। Bimbisara is also said to have received an embassy and the letter from the ruler of Gandhara. Bimbisara को जो रूलर थे गांधार के, वहाँ से भी जो लेटर्स वगैरह मिलते रहते थे, with which Pradyot had fought unsuccessfully. Therefore, through this conquest and diplomacy, Bimbisara made Magadh the dominant state in the 6th century uh, BC.
His kingdom is said to have consist of eighty villages. अब इसके किंगडम में कितने विलेजेस आते थे? पूरे अस्सी विलेज आते थे, ठीक है। और सुनने में आपको पता लग रहा होगा कितना बड़ा नंबर है ये उस समय भी। जो अर्लीस्ट कैपिटल थी मगध की, मैंने आपको जैसे कि बताया, वो राजगीर थी, which was called Girivraj. उस समय ये राजगीर गिरिवराज के नाम से जानी जाती थी। मगध की फर्स्ट कैपिटल थी राजगीर, मैंने आपको बताया था। और ये कम से कम पांच हिल्स से जो पूरा एरिया था ये कवर था, पांच बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची हिल्स वगैरह होती थी। The opening in which were close by the stone wall on the all side, ठीक है। तो मतलब इसको पूरा इसकी जो बाउंड्री थी, इसकी जो साइड्स थी, उनको कवर इस तरह किया हुआ था स्टोन वॉल के साथ, जिससे कि कोई ईजिली इनके स्टेट में घुस ही ना पाए। अकॉर्डिंग टू बुद्धिस्ट क्रॉनिकल, अगर बुद्धिस्ट क्रॉनिकल्स को हम पढ़ते हैं तो उसमें बताते हैं बिम्बिसार ने कितने साल तक रूल करा, फिफ्टी टू ईयर्स तक रूल करा, ये टाइमिंग दे रखी है उनकी। और उसके बाद फिर इनके बेटे आए अजातशत्रु। अजातशत्रु ने अपने खुद के फादर को मार दिया, मतलब अजातशत्रु ने ही बिम्बिसार अपने फादर को मार दिया और थ्रोन को सीज कर लिया अपने लिए। His reign saw the highest water mark of the Bimbisara dynasty. लेकिन ज़्यादा जो यहाँ पर काम देखा गया है वो बिम्बिसार के थ्रू ही देखा गया है। He fought two wars and made preparation for the third. वो दो बहुत ही बड़ी लड़ाई जीत चुका था और तीसरी लड़ाई के लिए प्रिपेयर कर रहा था। His reign is pursued an aggressive policy of the expansion. और बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव पॉलिसी थी इसकी अपने राज्य को बढ़ाने के लिए, मतलब हमें तो कुछ भी, हमें एक्सपेंशन के लिए हम कुछ भी करेंगे, लड़ाई झगड़ा करो, मैरिज अलायंस करो, लेकिन हमें एक्सपेंशन चाहिए। This provoked a combination of Kashi and Kosal against him, है ना, and there began a prolonged conflict between Magadh and Kosal, and eventually Ajatashatru got the best of the war and the Kosal king was compelled to purchase peace by giving his daughter in marriage to Ajatashatru. वही काम बेटा कर रहा था यहाँ, वो भी लड़ाई झगड़े में बिल्कुल वही वाली पॉलिसी अपनाता है, ठीक है, कि हम लड़ाई झगड़ा कर कुछ भी करना है। यहाँ पर ये क्या करता है अजातशत्रु, ये जिससे इसके जो पिताजी होते हैं वो अच्छे रिलेशन बनाते हैं कौशल से, लिच्छवी से, ये वहाँ पर भी जाके वॉर करना शुरू कर देता है। और यहाँ से अब अजातशत्रु को शांत करने के लिए जो कौशल किंग होते हैं वो क्या करते हैं, was compelled to purchase peace, मतलब शांति बनाने के लिए अपनी बेटी की शादी किससे कर देते हैं, अजातशत्रु से कर देते हैं, ठीक है। अब अब ये मत सोचना कौशल ने तो पहले अपनी बेटी की शादी बिम्बिसार से कर दी और अब अजातशत्रु से कर दी, यहाँ पर अब कौशल किंग बदल चुके होते हैं, ठीक है, क्योंकि बिंदुसार के टाइम पर कोई और किंग थे, उनकी तो अब से डेथ भी हो गई होगी। अब यहाँ पर जो दूसरे कौशल किंग रहते हैं अजातशत्रु के टाइम पर, वो अपनी बेटी की शादी कर देते हैं अजातशत्रु से। और यहाँ पर फिर जो चीज़ें होती हैं फिर से वही है कि वो leaving him in sole possession of Kashi, और फिर वही है काशी पे दोनों की सहमति होगी कि ठीक है चलो फैमिली रिलेशन हो गया, अब कोई झगड़ा नहीं होगा काशी के ऊपर। Ajatashatru was no respect of relation, लेकिन अजातशत्रु फिर भी ऐसा इंसान था कि ये रिश्तों की भी इसे कोई रिस्पेक्ट नहीं करता था। Although his mother was a Licchavi princess, इसकी खुद की मदर कौन थी, लिच्छवी प्रिंसेस थी, ठीक है, लेकिन उसके बाद भी इसने उन लोगों के साथ लड़ाई झगड़ा पूरा बराबर रखा, ठीक है, वैशाली के against. The excuse was that Licchavi were the allies of the Kosala, ठीक है, और क्या था जो जो लिच्छवी था वो भी किसका एलाइज बन चुका था, कौशल का, क्योंकि कहीं ना कहीं सारे थे तो रिश्तेदार ही है, सब आपस में एक दूसरे को जान गए होंगे। He showed uh, dissension with the rank of Licchavi eventually ended their independence by invading their territory. अब वही हुआ, इसने किसी चीज़ की कोई शर्म नहीं करी कि मेरी माँ का मायका है या नहीं, नहीं। लास्ट में ये हुआ कि वहाँ पर लड़ाई झगड़ा करके इसको इन्वेड करके उस टेरिटरी को इसने जीत लिया by defeating them in a battle. Okay, This took him full sixteen year, तो इतना अच्छा खासा टाइम लग गया। He was eventually successful in doing so because of war engine like the catapult which was use to hurl stone, ठीक है। तो ये इसके पास बहुत अच्छे वॉर इंजन वगैरह वेपन्स हुआ करते थे, है ना, जिससे इसने जो फाइट थी वो ईजिली लड़ ली। He also possessed a chariot to which a mech was attach and this facilitate mass killing. आपने देखा बाहुबली मूवी देखी, उसमें एक रथ के आगे वो ऐसा घूमने वाला सा लगा रहता है, इस तरह की जो चीज़ें थी वो इसके पास थी और उससे इसने बहुत सारे लोगों को मार दिया था। जो मगध एम्पायर था वो काफ़ी बड़ा हो चुका था क्योंकि उसमें काशी और वैशाली दोनों मिल चुके थे, ठीक है, काशी भी और वैशाली भी। Ajatashatru faced a strong rival in the ruler of Avanti, लेकिन जब ये रूलर ऑफ अवंती इसके पास जाते हैं तो वहाँ से इनको तकड़ा वो मिलता है, रिएक्शन मिलता है। Avanti defeat the Vats of Kosambi, जो अवंती थे उन्होंने जो कोसाम्बी के जो वत्स थे उनको भी हरा दिया था। Now threatened of invasion of the Magadh, लेकिन अब अवंती को पता था कि उस पर कभी भी किसका अटैक हो सकता है, अजातशत्रु का अटैक हो सकता है मगध की साइड से। To meet this threat Ajatashatru began the fortification of Rajgir. अब यहाँ पर वही सेम खतरा अजातशत्रु को भी फील हो रहा था क्योंकि दोनों अवंती वाले भी अपना एरिया बढ़ाने में लगे थे, ये भी चाहता था। अब अजातशत्रु ने क्या करा, अपना फोर्टिफिकेशन कराना शुरू कर दिया, जो राजगीर जो उसका एरिया था बड़ी बड़ी दीवारें करवा दी, ठीक है, which can still be seen, जो आज भी दिखाई देती है हमें। The invasion did not materialise during his life time, लेकिन इसके टाइम पे आ, कुछ ऐसा इन्वेजन वगैरह हुआ नहीं। अब अजातशत्रु के बाद आता है उसका बेटा उदयन, ठीक है। His reign is important because he said to have built a fort at the confluence of Ganga and the Son at the Patna. इसका टाइम इसलिए इंपॉर्टेंट है उदयन का क्योंकि सबसे पहले एक फोर्ट बनवाता है, और ये फोर्ट कहाँ बनवाता है, ये जहाँ पर गंगा और सोन रिवर मिलती हैं पटना वाले एरिया में। This was done Patna lay at the centre of the Magadh kingdom. जो पटना जो एरिया था वो मगध किंगडम के बिल्कुल सेंटर में था, which now extended from the Himalayas in the north to the hills of the Chota Nagpur in the south. तो आप देख सकते हो ये जगह पूरा बता रखा है कि जो ऊपर हिमालय तक जाता था और नीचे साउथ तक जो छोटा नागपुर प्लेटू है साउथ में वहाँ तक आता था। पटना की position as well seen later was crucially strategic, ठीक है, अब देखेंगे कैसे स्ट्रेटेजिक थी आगे। Udayan was succeed by the dynasty of Shishunaga. अब उदयन के बाद मतलब या आप ये समझिए कि जो हर्यंक डायनेस्टी के रूलर चल रहे हैं अभी तक, तो ये बिम्बिसार, हरिय, ओ सॉरी अजातशत्रु, उदयन, और इनके बाद अब डायनेस्टी आती है शिशुनाग की, ठीक है, जो कुछ थोड़े ही टाइम के लिए रहते हैं और ये अपनी कैपिटल को मूव कर लेते हैं पाटलिपुत्र में। Their greatest achievement was the destruction of the power of the Avanti with its capital at Ujjain. इनकी सबसे बड़ी एक अटैचमेंट, ओ सॉरी अचीवमेंट यही थी कि जो अवंती की जो पावर होती है उसको ख़त्म कर देते हैं, उसकी जो कैपिटल की पावर होती है उसको ख़त्म कर देते हैं। यही बस शिशुनाग जो डायनेस्टी है उसकी यही इंपॉर्टेंस रही है। This brought to an end the hundred years rule rivalry between the Magadh and Avanti. कहीं ना कहीं जो सौ साल से जो एक राइवलरी चल रही थी मगध और अवंती के बीच में, उसको ये शिशुनाग डायनेस्टी खत्म कर देती है। From now onward Avanti become a part of Magadh empire. और अब क्या हो चुका था, जो अवंती है वो किसका पार्ट बन चुकी थी, वो मगध एम्पायर का पार्ट बन चुकी थी। Continue to be so till to the end of the Maurya rule. और ये कहा तो कब तक चलता है ये बिल्कुल, ये बिल्कुल लास्ट तक चलता है, जब तक मौर्य रूल नहीं आता तब तक जो अवंती है वो मगध का ही पार्ट रहती है। अब शिशुनाग को कौन सक्सीड करता है, शिशुनाग को सक्सीड करने के लिए आती है अब एक और डायनेस्टी, वो नंदा डायनेस्टी, ठीक है।
अब शिशुनाग के बाद कौन सी आती है? नंदा डायनेस्टी आती है, जो भी, जो ये ये भी बहुत एक पावरफुल डायनेस्टी होती है मगध की। यहाँ पर इनकी पावर बहुत ज़्यादा होती है। That Alexander who invaded Punjab at that time dare not move toward the east. Nanda dynasty के टाइम पे जो अलेक्जेंडर था, जिसे हम the Alexander the great बोलते हैं, जो पूरी दुनिया को जीतना चाहता था, वो इस समय ही इनके टाइम पे ही भारत में घुसने की कोशिश करता है, लेकिन पंजाब तक तो वो आ जाता है, लेकिन उसके बाद ईस्ट में आने की उसकी हिम्मत नहीं पड़ती, क्योंकि जो नंदा डायनेस्टी थी उस समय वो मगध में रूल कर रही थी। और यहाँ से जो उसके आर्मी के जो लोग होते हैं, अलेक्जेंडर की आर्मी के, वो उसको बता देते हैं कि जो नंदा डायनेस्टी है वो बहुत पावरफुल है, और वो लोग तो पहले से वॉर करते आ रहे थे, तो वो यहाँ पर काफ़ी थक चुके थे, तो इसीलिए यही सोच के जो अलेक्जेंडर होता है वो अपनी आर्मी को वापस ले जाता है। जो नंदा थे उन्होंने अपने एरिया को मगध तक पूरा फैला रखा था, और अब वो कलिंग पर अटैक करने वाले थे, है ना, कलिंग पर। From where they brought an image of Jin as a victory trophy, जहाँ से वो जो जिन की जो इमेज थी उसको लेकर आते हैं एज अ विक्ट्री ट्रॉफी। उस टाइम पर जो कलिंग था, उड़ीसा का जो एरिया है उसको कलिंग बोलते थे। All this took place during the reign of Mahapadmananda, ठीक है। तो ये सब किसके टाइम पे होता है? जो महापद्मानंद होते हैं उनके टाइम पे ये सब चीज़ें होती हैं। Their rule claim to be Ekarat, इनके रूल को बोला जाता था Ekarat, the sole sovereign who destroy all the other ruling princes, क्योंकि इन्होंने बाकी सभी रूलिंग प्रिंसेस को हरा दिया था। It seems that he capture not only the Kalinga but also Kaushal. इन्होंने कलिंग को भी जीत लिया था, कौशल को भी जीत लिया था, अवंती पहले से ही मिल चुका था इनके राज्य में। Nanda was fabulously rich and enormous enormously powerful, तो बहुत ज़्यादा पावरफुल भी थे और रिच भी थे। कम से कम टू लाख जो इन्फेंट्री थी उसको मेंटेन करते थे, सिक्सटी थाउजेंड कैवलरी को मेंटेन करते थे, थ्री थाउजेंड से सिक्स थाउजेंड इनके पास वॉर एलिफेंट थे, जो सबसे खास बात थी इनके पास, ये इनके पास वॉर एलिफेंट हुआ करते थे। एक बहुत बड़ी ह्यूज आर्मी थी जिसको मेंटेन करते थे ये टैक्सेशन सिस्टम से, लोगों से टैक्स लेते थे और फिर अपनी आर्मी को मेंटेन करते थे। These consideration prevented Alexander for advancing against the Nanda, और यही चीज़ें होती हैं जिनको सुन के जो अलेक्जेंडर की आर्मी होती है वो पीछे हट जाती है कि हम नहीं जाएंगे वहाँ पर। The later Nanda provoke to be sorry prove to be weak and unpopular, लेकिन जो बाकी जो नंदा जो और जो लास्ट के जो रूलर होते हैं वो काफ़ी वीक और अनपॉपुलर होते हैं। Their rule in Magadh was supplanted by that of the Maurya dynasty under which the Magadhian empire reach the apex of the glory. अब इसलिए मगध में अब धीरे धीरे जो नंदा जो रूलर है वो वीक होते जा रहे हैं, अनपॉपुलर आ रहे हैं, तो इसीलिए अब यहाँ पर इनको कौन हटाएगा? अब आएगी एक और नई डायनेस्टी जिसका नाम होता है मौर्य डायनेस्टी, ठीक है, जो कहीं ना कहीं नंद से जो नंदा डायनेस्टी है उससे भी आगे जो मगध की एम्पायर की जो ग्लोरी है उसको लेके जाएगी। ओके, अब बात करते हैं जो मगध की सक्सेस है उसके पीछे क्या रीज़न थे। सबसे पहली बात है जो मगध था, जो मगध, जो march of the Magadhian empire during two centuries preceding the rise of the Mauryan is like the march of the Iranian empire during the same period. तो जैसे कि अगर अगर जो ईरानियन एम्पायर थी, आपने देखा ना किस तरह से जो ईरानियन एम्पायर थी वो धीरे धीरे जो आर्यन बन के हमारे देश में आते चली गई, तो वैसे ही कहीं ना कहीं जो मगध है उसमें भी यही चीज़ हो रही हो रही थी, है ना, कैसे एक डायनेस्टी के बाद दूसरी डायनेस्टी आ रही थी। The formation of the large state in India during this period was the work of the several enterprising and ambitious ruler, क्योंकि इस टाइम पे सबसे ज़्यादा एम्बिशियस रूलर आते हैं जिनमें बिंबिसार थे, अजातशत्रु थे, महापद्मानंद थे, उन्होंने ही मगध को एक इतनी इंपॉर्टेंट जगह बना दिया। दे इन्होंने क्या करा, इन्होंने जिसको भी एम्प्लॉय करते थे अपने कोर्ट में, अपनी आर्मी में रखते थे, कोई आ, बस उसकी पावर को देख के रखते थे, ठीक है। एक बहुत ही फेयर फाउल ये नहीं था कि अपने लोगों, अपने लोग हैं, अपना बेटा है तो ये सोच कर नहीं, ऐसा कुछ नहीं था, क्योंकि इनको किसी भी कीमत में अपने राज्य को स्ट्रांग बनाना था। तो इनका मेन रीज़न यही था कि मगध का हमें एक्सपेंशन करना। कुछ और भी इंपॉर्टेंट आते हैं रूलर्स ऐसे। जो मगध है, एक दूसरी बात थी कि उसका जो जोग्राफिकल पोजीशन थी वो बहुत अच्छी थी। इस टाइम पे यहाँ पर आयरन की बहुत ज़्यादा हमें मिले और उसके टूल्स वगैरह मिले। सबसे ज़्यादा आयरन डिपॉजिट थे यहाँ पर। अब जहाँ पर आयरन डिपॉजिट है तो वहाँ पर अपने आप ही चीज़ें बदल जाएंगी, है ना। और राजगीर, मैंने आपको बताया था मगध की पहली कैपिटल राजगीर ही थी, तो इस राजगीर के आसपास बहुत सारी आयरन डिपॉजिट थे, तो इसलिए भी ये जगह बहुत ज़्यादा पावरफुल बन गई। और यहाँ पर रिच आयरन और की वजह से जो बाकी जो एरिया थे, ठीक है, तो वो उनके पास इतने पावरफुल वेपन्स वगैरह नहीं थे जितना कि जो मगधियन थे उनके पास थे। Which were not easily available to their rivals, जो उनके दुश्मनों तक को नहीं मिल पा रहे थे क्योंकि उनके पास आयरन डिपॉजिट नहीं थे। Iron mine also located in the eastern MP, eastern MP में भी थे, लेकिन वो काफ़ी दूर थे। जो अवंती जो स्टेट था वो भी पावरफुल था, है ना, लेकिन वहाँ से काफ़ी दूर थे। अवंती कैपिटल मैंने आपको बता दी उज्जैन, तो इसलिए वो लोग इतना उसका फ़ायदा नहीं उठा पाए। Iron was certainly forged and smelted in the Ujjain and probably smith and manufactured weapon of a good quality. तो बहुत अच्छी अच्छी क्वालिटी के यहाँ पर आयरन वेपन्स वगैरह बनते थे। On account of Avanti prove to be Magadhan most serious competitor for supremacy in North India. इसीलिए कहीं ना कहीं जो अवंती एम्पायर थी और जो मगध एम्पायर थी वो एक दूसरे के सामने बहुत ही सीरियस कॉम्पिटिटर की तरह खड़ी रहती थी, क्योंकि मगध में भी बहुत सारे आयरन रिच डिपॉजिट थे। और जो अवंती स्टेट है उसमें तो नहीं था, लेकिन उसके आसपास थोड़ा सा दूर जाकर अवंती को भी कैसे ना कैसे करके जो आयरन था वो मिल ही जाता था। तो इसीलिए अब दोनों के पास बराबर की टक्कर है, तो इसलिए यहाँ पर ये सुप्रीमेसी के लिए तो सबसे बड़ा जो लड़ाई झगड़ा चलता है वो इन दोनों के बीच में ही चलता है। मगध को उज्जैन को अपना बनाने के लिए, मतलब मगध को अवंती को अपना बनाने के लिए पूरे सौ साल लग गए थे। Magadha enjoyed certain other advantage. और क्या एडवांटेजेस थी? मगध की दो कैपिटल थी, पहली थी राजगीर और दूसरी थी पाटलिपुत्र। ओके, और बहुत ही स्ट्रैटेजिक पॉइंट पे थी। जो राजगीर था वो पांच बड़ी बड़ी जो हिल थी, चोटियाँ थी, उनसे घिरा हुआ था और यहाँ पर कोई इजीली इस टाइम पे नहीं घुस सकता था इनके उसमें, ठीक है। सीटाडल जैसा पता बताया था ना, एक बिल्कुल ऊंचाई पठार से पे जाके होते थे इनके वो, ठीक है, और वहाँ पर कैनन्स लगा दी जाती थी, बड़ी बड़ी जो तोप वगैरह होती है वो लगा दी जाती थी। Magadha princes shifted their capital from Rajgir to Pataliputra. जो मगध के प्रिंस होते हैं बाद में वो राजगीर से हटा के अपनी जो कैपिटल होती है उसको पाटलिपुत्र शिफ्ट कर लेते हैं, ठीक है, जिससे कि ये आसपास सभी साइड्स पे नज़र रख सकें। जो पाटलिपुत्र था वो कहाँ पर सिचुएटेड था? वो जहाँ पर गंगा, गंडक और जो सोन रिवर थी उन तीनों के कॉन्फ्लुएंस पे ये सिचुएटेड था, ठीक है। और फोर्थ रिवर एक घाघर जो बाद में ज्वाइन करी। In pre industrial days the communication were very difficult, है ना, हम सबको पता है पहले टाइम पे कोई कम्युनिकेशन बहुत सिंपल चीज़ तो थी नहीं। जो आर्मी थी उसको मूव करना पड़ता था north west south easy by the course of the river. तो सबसे जल्दी अगर कोई रास्ता होता था एक दूसरे के पास पहुंचने का तो वो रिवर के थ्रू ही होता था। जो पोजीशन थी पटना की वो बहुत ज़्यादा इनवनरेबल थी because it was virtually surrounded by the river, क्योंकि उसके पास बहुत सारी जो रिवर्स उसके आसपास थी। जो गंगा और जो सोन था It on the north and the west and the Punpun girdle it on the south and the east. ये एक और रिवर बता रखी है पोनपुन, जो साउथ और ईस्ट में थी। तो ये जो एरिया था यहाँ पर रिवर्स बहुत अच्छी थी मगध वाले एरिया में, और अपनी आर्मी से कांटेक्ट करने के लिए सबसे ज़्यादा क्या होना चाहिए, रिवर्स होने चाहिए, क्योंकि रिवर्स ही उस समय एक ऐसा रूट था जिससे कि आप अपनी बात को बहुत जल्दी दूसरे तक पहुँचा सकते हो। Pataliputra was therefore a true water fort Jaldurg. जो पाटलिपुत्र था वो एक ट्रू वाटर फोर्ट उसे कहा जाता था, क्योंकि आस के आसपास काफ़ी इंपॉर्टेंट रिवर्स वगैरह थी, ठीक है। जो मगध था वो इंपॉर्टेंट सेंटर था मिड गैंगेटिक प्लेन का। गंगा हम सबको पता है वो ट्रांसपोर्ट की तरह भी काम करती थी बहुत अच्छी, कि आपको आपको पानी के थ्रू कहीं आना जाना है, और एग्रीकल्चर फैसिलिटीज़ भी बहुत अच्छी प्रोवाइड करती थी। इसीलिए उसको महाजन मगध को इसलिए ही कि वो नहीं कहा गया मग, महाजनपद, क्योंकि उसमें वाकई में बहुत सारी चीज़ें थी उसके पास, इसीलिए। तो पूरा जो ये महाजनपद था ये कहाँ पर लोकेटेड था, गंगा के प्लेन्स में, ठीक है। इनके पास इसलिए नेविगेटिंग जो मतलब जो फैसिलिटीज़ थी वो बहुत अच्छी थी, ठीक है। यहाँ पर टिम्बर भी बहुत ज़्यादा था, ठीक है, और टिम्बर उस टाइम पे काफ़ी काम आता था। जो मेगास्थनीज है, जैसे मैंने आपको बताया, जो मेगास्थनीज है वो एक ट्रैवलर था, ठीक है, और ये वुडन वॉल्स के बारे में बताया है कि यहाँ पर लकड़ी की दीवारें होती थी उस समय, जो पाटलिपुत्र में जो फोर्ट वगैरह होते लकड़ी की होते थे, वो लकड़ी की दीवारें होती थी। और लकड़ी कहाँ से मिल रही है, टिम्बर से मिल रही है, और टिम्बर उस एरिया में भर भर के हैं। जो बोट्स हैं उनको भी यहाँ बनाना बहुत आसान था, क्योंकि यहाँ पर अच्छे खासे लकड़ियाँ वगैरह भी अवेलेबल थी। सिमिलरली इन्वायरमेंटल फैक्टर भी बहुत ज़्यादा हेल्प करते थे यहाँ एग्रीकल्चर में और मगध को बहुत ज़्यादा प्रॉस्पेरस बनाने में। यहाँ पर सॉइल कौन सी थी, एलुवियल सॉइल थी, और एलुवियल सॉइल सबसे अच्छी होती है क्योंकि सबसे फर्टाइल सॉइल होती है। जंगल को क्लियर करना भी आसान था क्योंकि यहाँ पर अच्छी खासी रेनफॉल होती थी, तो उसको जो ज़मीन थी वो जो उसकी जो सॉइल थी वो काफ़ी लाइट थी, तो आप उससे ईजिली वहाँ पर इरीगेशन वगैरह होकर मतलब आप उस सॉइल को अच्छे से वहाँ से पेड़ पौधे जो बड़े बड़े पेड़ थे उनको हटा सकते थे। The countryside produce various variety of paddy, बहुत सारे तरह के यहाँ पर चावल उगाए जा सकते थे। ये बात हमें पता चलती है बुद्धिस्ट टेक्स्ट से। This area far more productive, मतलब बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्टिव एरिया था, चाहे आप वेस्ट से इलाहाबाद तक का एरिया देख लो, पूरा बहुत ज़्यादा यहाँ पर क्या था, फर्टाइल था। They naturally enable the peasant to produce a considerable surplus, तो मतलब किसान इतना अच्छा वहाँ पर प्रोड्यूस उगा लिया करते थे कि उनको इकट्ठा करके वो रखना पड़ता था और उस, या फिर उसको टैक्स की फॉर्म में वो राजा को देते थे।